अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to my YouTube channel the foodie lodge. अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें। आज की इस वीडियो में हम बनाएंगे Almond Chicken। बहुत ही इजी और मज़ेदार रेसिपी है। रेसिपी स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले लेंगे 500 ग्राम बोनलेस चिकन, ऑयल 3 से 4 टेबलस्पून्स, नमक 1 टीस्पून या हस्ब ज़ायका, काली मिर्च पाउडर आधी टीस्पून, सफ़ेद मिर्च पाउडर आधी टीस्पून, कॉर्नफ्लोर 1 टेबलस्पून। इन सबको अब अच्छी तरह से मिक्स कर लें और फिर चिकन को हाफ एन आवर के लिए मैरिनेशन के लिए रख दें। अब एक अलग पैन में शामिल करें 3 से 4 टेबलस्पून ऑयल।
इसमें आप शामिल करें वन थर्ड कप बादाम। आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप चाहें तो इसमें ज़्यादा भी शामिल कर सकते हैं।
बादामों को पहले मैंने यहाँ पर पानी में उबाल के इनका छिलका उतार लिया था। आलमंड्स को हमने यहाँ पर लो फ्लेम पर फ्राई करना है जब तक कि ये गोल्डन हो जाएं। फ्लेम को हम ज़्यादा तेज़ नहीं करेंगे क्योंकि इस तरह से उन पे कलर आ जाएगा और ये क्रिस्पी नहीं होंगे। इनको आप डिश आउट कर लें और फिर इनको ठंडा होने दें। आलमंड्स को लो फ्लेम पर अगर हम फ्राई करेंगे और इसको किसी खुले बर्तन में ठंडा होने रखेंगे तो फिर ये ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे। अब इसी ऑयल में शामिल करें क्वार्टर कप गाजरें। It's totally up to you कि आप कौन सी शेप रखना चाहते हैं। गाजरों को हमने चंद सेकंड के लिए ही फ्राई करना है। हार्डली इसको लो फ्लेम पर 30 टू 60 सेकंड्स के लिए फ्राई करना है। इसको आप डिश आउट कर लें। अब इसी ही ऑयल में क्वार्टर कप शिमला मिर्च शामिल करें। इसको भी हम चंद सेकंड के लिए ही फ्राई करेंगे क्योंकि शिमला मिर्च ज़रा जल्दी फ्राई हो जाती है और हमने इसकी क्रंचीनेस को ख़त्म नहीं करना। इसको आप डिश आउट कर लें और फिर अब हम इसमें शामिल करेंगे लास्ट वेजिटेबल जो कि है अनियन। अनियन भी क्वार्टर कप शामिल कर लें। ये आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप सब्जियों की क्या शेप कट करना चाहते हैं। अनियंस को भी थोड़ा सा ही फ्राई करें।
अब इसको डिश आउट कर लें। वेजिटेबल्स को भी फ्राई करके किसी खुले बर्तन में ही डिश आउट करें ताकि ये सॉगी ना हो। इसमें अब शामिल करें एक टेबलस्पून चॉप्ड गार्लिक। इसको लो फ्लेम पर चंद सेकंड के लिए फ्राई करें कि गार्लिक सौते हो जाए। अब इसमें शामिल करें मैरिनेटेड चिकन। इसको मीडियम टू लो फ्लेम पर इतनी देर फ्राई करें कि चिकन का कलर चेंज हो जाए।
जब चिकन फ्राई हो जाए तो इसमें एक टेबलस्पून शामिल करें वोस्टरशायर सॉस।
चीनी एक टीस्पून, सफ़ेद मिर्च पाउडर आधी टीस्पून, काली मिर्च पाउडर आधी टीस्पून, नमक आधी टीस्पून या हस्ब ज़ायका। हमने मैरिनेशन में भी नमक शामिल किया था। सोया सॉस दो टेबलस्पून, पानी एक कप या हस्ब ज़रूरत। इतने पानी को आप पहले मिक्स कर लें ताकि आपको आइडिया हो कि आप कितनी ग्रेवी रखना चाहते हैं। आप जितनी ग्रेवी रखना चाहें आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप इसमें उतना पानी शामिल कर सकते हैं। मिक्स करने के बाद मुझे यहाँ पे इसकी ग्रेवी चिकन के लिहाज से थोड़ी कम लग रही थी, मैंने इसमें आधा कप पानी मज़ीद शामिल किया है। ये आपकी अपनी मर्ज़ी है, आप कितनी ग्रेवी रखना चाहते हैं। इसको आप दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर पकाएं।
इस स्टेज पे आप इसको टेस्ट कर सकते हैं। अगर आपको इसमें मज़ीद सॉल्ट ऐड करने की ज़रूरत हो तो शामिल कर लें। अब आधा कप पानी लें, इसमें शामिल करें एक टेबलस्पून कॉर्नफ्लोर। इसको अच्छी तरह से मिक्स कर लें टू अवॉइड एनी लम्प्स। जब ये मिक्स हो जाए तो एक हाथ से कॉर्नफ्लोर इसमें शामिल करें और एक हाथ से इसमें चम्मच हिलाते रहें ताकि कोई लम्प्स ना बने। इस स्टेज पे फ्लेम को या बंद कर दिया करें या बिल्कुल लो कर दें कि कोई लम्प्स ना बने। इसको एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर पकाएं कि ये थिक हो जाए।
और इस दौरान इसको मुसलसल हिलाते रहें। लास्ट पर बर्नर को ऑफ़ कर दें और इसमें फ्राइड वेजिटेबल्स ऐड करें, क्योंकि वेजिटेबल्स को हमने पकाना नहीं है। इस तरह इनकी क्रंचीनेस ख़त्म हो जाएगी। इनको अब इसमें अच्छी तरह से मिक्स कर लें। चिकन यहाँ पे बिल्कुल रेडी है। इसको अब डिश आउट कर लें। स्टार्ट में जो हमने आलमंड्स फ्राई किए थे, अब इस पर वो स्प्रिंकल कर लें। आप चाहें तो आलमंड्स थोड़े से ज़्यादा भी शामिल कर सकते हैं।
लास्ट पर इसको चॉप्ड स्प्रिंग अनियन के साथ गार्निश करें और फिर एग फ्राइड राइस के साथ सर्व करें। रेसिपी अच्छी लगी हो तो don't forget to like, share, comment and subscribe. Also don't forget to hit the bell icon ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। इंशाल्लाह आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।